Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा woolen Suit Ki Cutting कैसे की जाती है। दोस्तों, आज की वीडियो का जो ट्यूटोरियल है वो, वो एक ऑल ओवर सूट है। ऑल ओवर सूट में से आपको सूट और सलवार दोनों की कटिंग करके मैं बताऊंगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास ये एक सूट है और ये टोटल ये जो कपड़ा है मेरे पास ये साढ़े चार मीटर का ऑल ओवर सूट है। दोस्तों किसी किसी में साढ़े चार मीटर कपड़ा आता है सूट में और किसी में चार मीटर भी आ जाता है। दोस्तों अब इसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, ये देखिए मेरे पास जो ये जो कपड़ा है टोटल साढ़े चार मीटर है। इसका आगे से आप देख सकते हो गला बना पड़ा है, यही गला इसके अंदर बनेगा और आप इसमें देख सकते हो ये बटन्स हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से आपको कपड़े को बिछाना है, क्योंकि इसका आगे से गला बना पड़ा है और ये इस प्रकार से आप देख सकते हो पूरा का पूरा कपड़ा आपको मैं थोड़ा फैला के दिखा देता हूँ। ये देखिए टोटल साढ़े चार मीटर कपड़ा है। तो जो भी कटिंग होगी इसकी फ्रेंड्स, सबसे पहले जो पार्ट कटेगा इसका वो कटेगा फ्रंट पार्ट। तो इसको आपको किस प्रकार से बिछाना है, जब भी हम कटिंग करते हैं तो हमें गले के अकॉर्डिंग ही कटिंग करनी होती है। गला जहाँ पर बना होता है, ये बिल्कुल सेंटर में गला बना है। कई सूट ऐसे भी होते हैं जिसमें जो गला है एक तरफ साइड में बना होता है। तो दोस्तों हमें गले के अकॉर्डिंग ही कटिंग करनी है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, ये देखिए गला है जो, इसको इस प्रकार से पकड़ना है और बिल्कुल बीचों बीच जहाँ पर इसका सेंटर बन रहा है इसको कपड़े को आपको इस प्रकार से बिछाना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस कपड़े को मैंने बिल्कुल सेंटर में रखा है। ये देखिए आप, इसका जो गला है ये बिल्कुल बीचों बीच है सेंटर में। इस प्रकार से इसको बिछाने के बाद सबसे पहले हमें जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो पड़ती है इसके नाप की। तो दोस्तों ऊपर से नाप की हमें कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ तक इसका गला है, इससे ऊपर हम इसको ले भी नहीं सकते। तो ये देखिए गला इसका जो है टोटल जितना भी तैयार है उतना हम रख लेंगे। गला इसका सात इंच है और जनरली सात इंच ही गला बनता है। तो सबसे पहले आपको इस प्रकार से सीधा एक इस ये स्ट्रेट लाइन खींचनी है। ये देखिए यहाँ से हम इसकी जो कटिंग होगी वो सीधी गले की कटिंग हो जाएगी। और इसके बाद फ्रेंड्स जो दूसरी जरूरत पड़ती है वो पड़ती है हमें इसके तीरे की। तीरा इसका कितना रखना होता है। दोस्तों पीछे से अगर गला डीप है तो हमें जो तीरा रखना होता है नॉर्मल एक मेरा फार्मूला, हम छः इंच का तीरा रख, उसमें रख लेते हैं। ये देखिए छः इंच पे एक मैं निशान लगा रहा हूँ। लेकिन अगर पीछे से किसी का गला कॉलर वाला है या फिर गले की चौड़ाई बहुत कम है या डीपनेस बहुत कम है, मान लीजिए किसी के गला किसी ने दो इंच तीन इंच या चार इंच ही रखना है, तो तीरा हमें पूरा का पूरा लेना पड़ता है। मान लीजिए किसी का तीरा पंद्रह इंच है तो पंद्रह का आधा बनता है साढ़े सात, तो साढ़े सात इंच पे हमें तीरे को रखना होगा। लेकिन पीछे से गला डीप है तो छः इंच आप इसमें रख सकते हो, क्योंकि दोस्तों इसका जो पीछे से गला बनेगा वो बनेगा छः इंच का। आगे गला बना पड़ा है, पीछे छः इंच गला डीप बनेगा, तो यहाँ से हम तीरा लेंगे छः इंच। और इस फार्मूले के अकॉर्डिंग ही हमें कटिंग करनी है। दोस्तों आर्म होल की, आर्म होल का जो फार्मूला है वो बिल्कुल आसान है। जितना भी हम तीरा लेते हैं उससे आधा इंच हमें एक्स्ट्रा लेना होता है। जैसे यहाँ से देखिए इसका जो तीरा है यानी कि जो शोल्डर है वो लिया मैंने छः इंच, तो इसका जो आर्म होल है वो हम लेंगे आधा इंच बढ़ा के वो लेंगे साढ़े छः। तो अब साढ़े छः भी आपको इस प्रकार से सीधा एक स्ट्रेट लाइन खींचनी है। ये देखिए तो दोस्तों दो मार्क मैंने कर लिए हैं, ये लंबाई का हो गया, ये इसके आर्म होल का हो गया। तीसरा मार्क जो होता है दोस्तों वो होता है कमर की शेप के लिए। तो लंबाई वाली जगह से जो कमर की शेप दी जाती है एक मीडियम साइज़ के सूट के लिए पंद्रह इंच होती है। तो पंद्रह कोई दे देता है, कोई साढ़े पंद्रह, कोई सोलह इंच भी कर लेता है अगर आपका धड़ थोड़ा बड़ा है तो। लेकिन एक मीडियम साइज़ के लिए पंद्रह इंच बिल्कुल सफिशिएंट होता है। यहाँ से लेकर यहाँ तक पंद्रह इंच पे आपको सीधी एक स्ट्रेट लाइन खींचनी है। और ये जो पंद्रह इंच का जो निशान है दोस्तों, यहाँ से दी जाती है कमर की शेप। अब बात करते हैं हिप साइज़ की। हिप साइज़ कितनी दूरी पर रखा जाता है। हिप साइज़ के लिए दोस्तों लंबाई वाली जगह से एक मीडियम साइज़ के लिए लिया जाता है इक्कीस इंच। बाकी हर किसी की चॉइस होती है, किसी को चाक बड़े पहनने होते हैं, किसी को छोटे पहनने होते हैं। तो अपनी सुविधा के अनुसार इक्कीस की जगह बाईस इंच भी रख सकते हो, तेईस इंच भी रख सकते हो, लेकिन जो मीडियम साइज़ है वो है इक्कीस इंच। इक्कीस इंच पे आपको इस प्रकार से सीधी स्ट्रेट लाइन खींचनी है। तो फ्रेंड्स ये देखिए टोटल एक दो तीन चार, चार मार्क मैंने लगा लिए हैं। ये लंबाई का हो गया, ये आर्म होल का हो गया, इसकी कमर की शेप का हो गया, ये हो गया इसका हिप साइज़ का। अब बात करते हैं दोस्तों इसका बॉडी मेजरमेंट क्या है। दोस्तों ये जो Suit Ki Cutting मैं करने जा रहा हूँ, ये जो कटिंग है ये मैंने बॉडी का मेजरमेंट लिया है। और जब भी आप बॉडी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग कटिंग करते हो तो उसमें आपको प्लस करना पड़ता है, यानी लूजिंग देनी पड़ती है। दोस्तों कपड़ा बिल्कुल भी स्ट्रेचेबल नहीं है, क्योंकि ये वुलन का कपड़ा है। वुलन के कपड़े में बहुत कम ऐसे कपड़े होते हैं जो स्ट्रेचेबल हो, बिल्कुल भी स्ट्रेचेबल नहीं है। जब कोई आपके पास ऐसा कपड़ा हो जिसमें बिल्कुल भी स्ट्रेचेबिलिटी ना हो तो बॉडी का नाप लेने के बाद उसमें आपको तीन इंच प्लस करना पड़ता है। अब जैसे कि दोस्तों इसका जो बॉडी का जो नाप है, जन जो कि सीने का नाप है, वो उनतालीस इंच है, यानी कि थर्टी नाइन। कमर का नाप है दोस्तों वो है पैंतीस, और जो इसका हिप साइज़ है वो है फोर्टी थ्री यानी तैंतालीस इंच। ये बॉडी का बिल्कुल फिक्स मेजरमेंट है। लेकिन दोस्तों अगर मैं इसी बॉडी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग कटिंग कर दूंगा तो सूट बिल्कुल टाइट हो जाएगा। इसमें अब हमें करना है प्लस कितना करना है, ये देखिए तीन इंच, तीन इंच इधर, तीन इधर और तीन इधर। बिल्कुल सिंपल फार्मूला है। बॉडी मेजरमेंट लेने के बाद अगर कपड़ा आपका बिल्कुल भी स्ट्रेचेबल ना हो तो उसमें आपको तीन इंच प्लस लूजिंग देनी पड़ती है। अब उनतालीस में तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, चालीस, इकतालीस, बयालीस, यानी कि टोटल जो इसका जो नाप बनेगा सीने को बनेगा बयालीस। अब बयालीस का दोस्तों हमें करना है एक चौथाई, बयालीस का आधा होता है इक्कीस और इक्कीस का आधा होता है साढ़े दस। तो इस जगह पर आपको साढ़े दस इंच पे निशान लगाना है, ये देखिए। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं इसकी कमर की। कमर है पैंतीस, पैंतीस में मैंने तीन इंच प्लस करे कितना हो गया, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, और अड़तीस का आधा दोस्तों होता है उन्नीस और उन्नीस का आधा होता है साढ़े नौ। तो साढ़े नौ पे आपको इस प्रकार से निशान लगाना है। ये होगी इसकी कमर। अब बात करते हैं इसकी हिप साइज़ की। हिप साइज़ का दोस्तों यही फार्मूला है। हिप का जो फिक्स नाप है वो है तैंतालीस, तैंतालीस में मैंने तीन इंच प्लस करे, चौवालीस, पैंतालीस, छियालीस। अब छियालीस का आधा होता है दोस्तों वो होता है ट्वेंटी थ्री यानी तेईस इंच, और तेईस का आधा होता है साढ़े ग्यारह। तो ये देखिए साढ़े ग्यारह इंच पे यहाँ पे मैं निशान लगा दूंगा। अब दोस्तों ये जो निशान है इन निशानों को आपस में आपको मिलाना कैसे, ये देखिए।
ये यहाँ से मैंने मिला दिया। अब ये जो कमर वाला निशान है दोस्तों, इसको आपने इस प्रकार से मिलाना है। ये देखें, इस निशान को केवल आपको यहाँ तक लेके जाना है, बिल्कुल सीधा ऊपर तक नहीं लेके जाना। अगर इसको मैं सीधा ऊपर तक लेकर जाता हूँ तो दोस्तों ये देखिए, ये निशान है जो इस प्रकार से जाता है, ठीक है। यहाँ से जाके निशान थोड़ा तिरछा बन जाता है। लेकिन दोस्तों करना क्या होता है, अगर आप चाहते हो कि आपके आर्म होल में झोल ना आए तो ये जो मैंने निशान लगाया है, ये पहले वाला निशान गलत है, ये जो मैंने निशान लगाया दोस्तों, इस निशान को बिल्कुल इसमें मिलाना तो ज़रूर है, लेकिन सिलाई लगाते समय इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, सिलाई आपको इस निशान पे नहीं लगानी, क्योंकि इस जगह थोड़ा सा आपको अंदर की तरफ सिलाई लगानी होती है। इस प्रकार से देखिए, यहाँ से आधा इंच अंदर लेना होता है। ये एक फार्मूला होता है फ्रेंड्स, इसमें क्या होता है कि आर्म होल में झोल नहीं आता। तो वैसे तो मैंने एक वीडियो स्पेशल बना भी रखी है, इसका एक फार्मूला ये भी होता है, जैसे ये मैंने निशान लगाया है, इस निशान से आप नीचे ढाई इंच पे भी एक सीधा निशान लगाकर इसको सीधा इस प्रकार से कर सकते हो। तो उस वीडियो में आप भी आप बारीकी से समझ सकते हो। लेकिन दोस्तों ये शॉर्टकट एक तरीका है, आपको यहाँ तक जो आर्म होल वाली जो जगह होती है, यहाँ से थोड़ा सा अंदर की तरफ इस प्रकार से निशान को लेकर जाना है, उससे आर्म होल में झोल नहीं आएगा। अब दोस्तों मार्किंग मैंने कर ली है और अब बात करते हैं इसकी घेर की। तो घेर दोस्तों डिपेंड करता है, ये देखिए यहाँ से बन रहा है टोटल ये साढ़े ग्यारह। अगर आपको स्ट्रेट घेर रखना है तो यहाँ से भी आप साढ़े ग्यारह ले सकते हो, ये देखें। अगर स्ट्रेट नहीं रखना, घेर को बढ़ाना है तो आप इसमें कस्टमर की चॉइस के अकॉर्डिंग घेर को बढ़ा सकते हो। अब सबसे पहले एक लाइन इस यहाँ पे बिल्कुल स्ट्रेट रखेंगे, ये देखिए इस प्रकार से, क्योंकि घेर इसका मैं बना रहा हूँ स्ट्रेट। और फ्रेंड्स अब बात करते हैं इसकी लंबाई की, क्योंकि लंबाई तो दोस्तों जो भी है इससे ज़्यादा हम निकाल ही नहीं सकते। अगर किसी को इससे भी ज़्यादा लंबा सूट पहनना तो इसका कोई ऑप्शन है नहीं, क्योंकि इससे ज़्यादा लंबाई इसकी बन नहीं सकती, क्योंकि इसका जो गला इस तरफ बना हुआ है और नीचे से कपड़ा ये इसका जितना भी है। लेकिन दोस्तों जो लंबाई है वो है इकतालीस इंच। तो ये देखिए यहाँ से आपको लंबाई लेनी है फोर्टी वन इकतालीस, ये देखिए आधा इंच ऊपर आपको ऊपर से इसको बढ़ाते हुए लेना है, क्योंकि आधा इंच ऊपर मार्जिन में आ जाएगा। तो इकतालीस इंच आ रहा है आपका इस जगह पर, ये देखिए। तो यहाँ पर सीधी स्ट्रेट लाइन आपको इस प्रकार से खींच लेनी है। फ्रेंड्स अगर सूट बनाना है आपने तुरपाई वाला तो नीचे मार्जिन सफिशिएंट है, लेकिन अगर आपको रखनी है नीचे सिलाई तो इसके लिए आप नीचे ज़्यादा से ज़्यादा एक इंच इसको एक्स्ट्रा ले सकते हो। ये देखिए, जैसे ये देखिए मैं आपको निशान लगा के दिखा देता हूँ। ये जो निशान लगाया मैंने, अगर आपको सिलाई करनी है तो इसकी लंबाई के बाद आपको सिर्फ एक, एक इंच या फिर सवा इंच एक्स्ट्रा लेना है। लेकिन अगर आपको तुरपाई वाला बनाना है तो नीचे से ढाई या फिर तीन इंच आप इसको एक्स्ट्रा रख सकते हो। अब दोस्तों सारे मार्क मैंने कर लिया है, अब, अब इसमें रह गया सिर्फ और सिर्फ एक लास्ट वाला मार्क, ये वाला, ये देखिए यहाँ से टोटल ये लिया था मैंने छः इंच, और फ्रेंड्स यहाँ से भी आपको छः इंच ही रखना है, ये देखिए। और इस लाइन को सीधा भी इस प्रकार से मिलाना है।
इसके बाद आपको एक इधर से लाइन खींचनी है, यहाँ से जो दूरी रखनी है वो रखनी है आपको डेढ़ इंच, और बहुत आसान तरीके से इस निशान को आपको इसमें इस प्रकार से मिलाना है। ये देखिए यहाँ से आपको आधा इंच लेना है डाउन। और दोस्तों अब ये देखिए, ये जो सिलाई है, ये जो मार्किंग मैंने कर रखी है, यहाँ पर तो आ जाएगी आपकी सिलाई। इसके अलावा जब आप कटिंग करें तो यहाँ से आपको एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है, लगभग डेढ़ डेढ़ इंच एक्स्ट्रा। ये देखिए, ये जो मैं मार्क कर रहा हूँ इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इस प्रकार से मैंने मार्किंग कर ली है। अब करते हैं इसकी कटिंग। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो फ्रंट वाला जो पार्ट है उसकी मैंने कटिंग इस प्रकार से कर ली है। अब फ्रंट के अकॉर्डिंग हम इसकी बैक वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। जो भी मेन काम होता है दोस्तों वो होता है फ्रंट वाला, क्योंकि उसमें ही सब कुछ है। अब उसके अकॉर्डिंग हम पीछे वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। कैसे, इधर से फ्रंट पार्ट की कटिंग हो चुकी है। अब ये देखिए बैक पार्ट की कटिंग आपको कैसे करनी है। फ्रेंड्स ये जो कपड़ा है इसको पहले सबसे पहले आपको करना है अलग। ये देखिए अब दोस्तों ये देखिए फ्रंट की कटिंग हो चुकी है। जो भी उसके साथ का जो साइड का कपड़ा था उसको भी मैंने काट दिया है, ताकि कटिंग करने में बाकी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आए। अब क्योंकि दोस्तों फ्रंट वाला जो पार्ट था वो बिल्कुल बीचों बीच से हमने काटना था, क्योंकि उसमें बीच में बना पड़ा था गला, लेकिन पीछे वाले पार्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको इस प्रकार से हम काटेंगे साइड से। ये देखें इस प्रकार इसको रखा और जितना घेरा था, घेरा हमारा बिल्कुल स्ट्रेट था, यानी जो फ्लेयर था हमारा सूट का वो था साढ़े ग्यारह इंच। तो ये देखिए साढ़े ग्यारह इंच ये घेर है और टोटल डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेके चलना होता है। ये देखिए यहाँ से डेढ़ इंच और ये साढ़े ग्यारह, क्योंकि डेढ़ इंच इसमें एक्स्ट्रा जो था आप देख सकते हो इस प्रकार से, ये जो डेढ़ इंच है एक्स्ट्रा वो फोल्ड के लिए होता है। अब आपको इसके ऊपर आपको इसको बिछाना है। पहले इसको कैसे बिछाना है इसको सेट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये इसका बैक पार्ट है, इसको मैंने इस प्रकार से डबल फोल्ड कर रखा है और इसके ऊपर मैंने रख लिया है फ्रंट वाले पार्ट को जो अभी हमने जिसकी कटिंग करी थी। सेम टू सेम इसकी कटिंग करनी है, सिर्फ आपको एक जगह चेंजेस करना है। ये देखिए पीछे से आप देख सकते हो इसको मैं आधा इंच बढ़ाया है। आधा इंच बढ़ाने के पीछे दोस्तों जो कारण होता है, इससे क्या होता है कि जब आप गला बनाते हो तो पीछे की तरफ गला आपका नहीं भगेगा अगर आप पीछे से इसको आधा इंच बढ़ा के चलते हो। तो दोस्तों ये देखिए इस आधा इंच मैंने कटिंग इसकी जो इस प्रकार से एक्स्ट्रा की है, इसको आप कपड़े को बिल्कुल सीधा ले जाए इस प्रकार से। अब फ्रेंड्स ये जो बचा हुआ कपड़ा है इसमें से आराम से सलवार निकल जाएगी और इससे पहले दोस्तों ये जो साइड से कपड़ा निकला था फ्रंट वाले पार्ट में, इसमें से बेल्ट निकल जाएगी और ये जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा है इसमें से हम इसकी आराम से स्लीव्स निकाल लेंगे। अब दोस्तों पहले इसकी हम कर लेते हैं कटिंग।
फ्रेंड्स, फ्रंट और बैक की कटिंग करने के बाद अब आपको उठाना है सिर्फ और सिर्फ इसका फ्रंट वाला पार्ट। ये देखिए, क्योंकि फ्रंट वाला जो पार्ट होता है फ्रेंड्स उसमें हम आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग करनी पड़ती है। ये देखिए किस प्रकार से आपको कटिंग करनी है। यहाँ से जो टोटल दूरी ली थी मैंने वो ली थी डेढ़ इंच। अब डेढ़ इंच का आधा करना है आपको यहाँ से, ये देखिए, और यहाँ से बिल्कुल इसके साथ साथ आना है और डेढ़ इंच वाले निशान पे आपको ये जो निशान इसका आधा करते हुए आपको इसमें जाके मिलाना है। ये देखिए, और हल्की सी बस आपको यहाँ से गोलाई करनी है। ये हमारे फ्रंट आर्म होल की कटिंग हो जाएगी और ये कटिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। और इसके अलावा ये देखिए दोस्तों, हल्का सा इधर से आपको डाउन करना ही होता है, जो कि हम ऑलरेडी कर चुके हैं। अब बात करते हैं इसके पीछे वाले गले की। तो दोस्तों फ्रंट वाले काम गले का इसका कोई काम नहीं है। अब उठाते हैं इसका पीछे वाला हिस्सा। ये देखिए, यहाँ से हमने जो गला रखना है पीछे से वो रखना है छः इंच। तो ये देखिए छः का जो गला बनता है इसमें हमें आधा इंच एक्स्ट्रा लेकर चलना होता है, क्योंकि आधा इंच ऊपर मार्जिन में चला जाएगा। ये देखिए यहाँ से दूरी लेनी है, लेनी आपको लेनी है लगभग ढाई इंच। अगर आप बुकरम पे गला बनाना चाहो तो बुकरम पे बना सकते हो, कपड़े पे बनाना चाहो तो ये देखिए जैसे मैंने मार्किंग करी है इस प्रकार से इसकी गोलाई कर दें। ये हमारा पीछे से गले की कटिंग हो चुकी है, फ्रंट और बैक की कटिंग हो चुकी है। अब हम इसकी करेंगे स्लीव्स की कटिंग। तो फ्रेंड्स ये जो कपड़ा है इस कपड़े में सब हम इसकी निकालेंगे बाजू। बाजू की कटिंग करने के लिए देखिए कपड़े को पहले मैं इस प्रकार से डबल कर लिया है, आप देख सकते हो। डबल करने के बाद आपको इसको बिल्कुल बीचों बीच इस प्रकार से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको एक निशान लगाना है इधर, ताकि इधर से कोई कपड़ा छोटा बड़ा हो तो उसको आप बिल्कुल बराबर कर सकें। इसकी कर दें यहाँ से कटिंग। अब फ्रेंड्स आपको ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है इधर से, इसकी भी कटिंग कर लेनी है। ये देखिए सिंगल पार्ट था। अब फ्रेंड्स बाजू की जो लंबाई है, सबसे पहले हम लंबाई का नाप लेंगे। आधा इंच इधर से छोड़ लेंगे क्योंकि आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा। बाजू की लंबाई है फ्रेंड्स वो है इक्कीस, इक्कीस इंच लंबाई है। आगे से फोल्ड करने के लिए एक इंच आपको इधर से एक्स्ट्रा लेना है। अब बात करते हैं बाजू के आगे से गोलाई की। बाजू के आगे से गोलाई है फ्रेंड्स वो है आठ इंच, आठ का आधा होता है चार। और इसके बाद फ्रेंड्स एक निशान लगाना होता है आपको इधर नीचे की तरफ, यहाँ से तीन इंच नीचे आपको लेना है इस प्रकार से। हर बाजू की जब भी आप कोई भी कटिंग करते हो किसी प्रकार की बाजू की, एक फार्मूला होता है, यहाँ से तीन इंच डाउन लेना होता है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको इस निशान को तीन इंच में जाके मिलाना होता है इस प्रकार से। अब कितना मिलाना है ताकि आपका सूट का आर्म होल बाजू के आर्म होल से बिल्कुल फिट आ जाए, इसके लिए दोस्तों सिंपल फार्मूला, जो भी आपका सीने का साइज़ है, जैसे कि ये जो सूट की मैं कटिंग कर रहा हूँ उसका सीने का साइज़ उनतालीस है, उनतालीस का आपको करना है एक चौथाई। उनतालीस का दोस्तों हम एक चौथाई करते हैं तो वो बनता है पौने दस इंच। तो आपको इस प्रकार से क्रॉस में पौने दस इंच, ये देखिए कहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर पौने दस इंच इसका एक चौथाई हो गया। लेकिन इसमें से आपको आधा इंच कम करना है, तो आधा इंच कम करने बनता है दोस्तों कितना, ये ये बनेगा सवा नौ। तो सवा नौ पे आपको निशान लगाना है। ये बाजू कटिंग का परफेक्ट फार्मूला है। सीने का चौथा हिस्सा करने के बाद उसमें से आधा इंच कम कर दें और वहीं पर आपका आर्म होल बिल्कुल परफेक्ट आएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से ये देखिए सवा नौ इंच पे ये निशान आ रहा है, लेकिन आगे इसमें कपड़ा नहीं है, तो इसलिए दोस्तों इस जगह पे हमें लगाना पड़ेगा जोड़। तो जोड़ लगाने के लिए भी आपको मैं फार्मूला बताऊंगा किस प्रकार से आपको जोड़ लगाना है। सबसे पहले आपको इस प्रकार से ये देखिए इस निशान को आपस में इसके साथ मिलाना है। छोटा सा जोड़ आएगा, ज़्यादा बड़ा जोड़ नहीं आएगा, क्योंकि ये देखिए इस प्रकार से ये जो सिलाई आएगी इस जगह पर आ जाएगी। इतनी जगह छोटा सा आपको जोड़ लगाना है। तो पहले हम कर लेते हैं इसकी कटिंग। कटिंग कैसे करनी है देखें, ये जो निशान है इधर तो आ जाएगी सिलाई, इसके अलावा एक्स्ट्रा मार्जिन आपको लेना है। ये देखें अब फ्रेंड्स ये जो कपड़ा निकला है ना, आप देख सकते हो चार तय है इसकी, इसको ही आपने यहाँ पर रख लेना है। ये देखिए इस प्रकार से, और यही आपका जोड़ इधर लग जाएगा। बाकी दोस्तों चारों के चारों जोड़ जब इनको हम सिलाई करेंगे, सिलाई करने के बाद ही इसका जो फ्रंट आर्म होल है उसकी हम कटिंग बाद में करेंगे। अगर पहले कटिंग कर दोगे तो सिलाई करने वाला थोड़ा कंफ्यूज हो जाएगा, कौन सा जोड़ आगे लगाऊं कौन सा पीछे लगाऊं। तो पहले चारों जोड़ों को आपस में आपको अटैच कर लेना है मशीन के साथ। उसके बाद इसके फ्रंट आर्म होल की आपको हल्की सी इधर से, जैसे हमने फ्रंट कुर्ती में कटिंग करी थी इस तरह बाजू की भी हमको फ्रंट आर्म होल की कटिंग करनी होती है। यहाँ पर आगे बाजू की गोलाई लिख देते हैं, वो है आठ इंच। तो दोस्तों कुर्ते की कटिंग हो चुकी है कंप्लीट। अब इसकी जो सलवार है, सलवार की कटिंग <clears throat> का जो फार्मूला है बिल्कुल आसान है। एक्चुअली दोस्तों सलवार का पहले सबसे पहले मैं आपको कपड़ा दिखाता हूँ कि कितना कपड़ा हमारे पास बचा है। मेरे पास साढ़े चार मीटर कपड़ा था और कुर्ती की कटिंग हमने कर ली है। ये देखिए कपड़ा देखते हैं कितना है। कपड़ा दोस्तों लगभग दो मीटर और दस सेंटीमीटर कपड़ा तो ये है, और इसके अलावा ये थोड़ा बहुत कपड़ा बचा है। और कपड़े को दोस्तों एडजस्ट करने के बाद आराम से जो है इसकी बेल्ट इसमें से निकल आएगी। और किस तरह से सलवार की कटिंग की जाती है इस सब्जेक्ट पे दोस्तों एक ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है, आपको उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें आप आसानी से सीख सकते हो कि सलवार की कटिंग कैसे की जाती है। अगर मैं आपको सलवार की कटिंग भी बताता हूँ इस वीडियो में, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। दोस्तों आशा करता हूँ कि वुलन जो कुर्ती होती है उसकी जो कटिंग का जो फार्मूला है, जो कि साढ़े चार मीटर कपड़े ऑल ओवर कपड़े में से मैंने आपको बताने की कोशिश की है किस प्रकार से आपको कटिंग करनी है ताकि आपकी सलवार भी आसानी से बन जाए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.